हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
देखिए, लालू यादव की पार्टी हमेशा ये कहती है कि सामाजिक उत्थान की राजनीति वो करते हैं, लेकिन विपक्ष कह रहा है कि ये जातीय राजनीति की जा रही है RJD के द्वारा। चुनाव के इस मौसम में तेजस्वी के बयान को JDU ने लपक लिया है और RJD पर जाति पाति की राजनीति का आरोप भी लगा दिया है। बाबू साहब के बहाने, बाबू साहेब यहाँ पर राजपूतों का जिक्र किया जा रहा है, बाबू साहेब के बहाने JDU ने RJD को रघुवंश प्रसाद यादव, रघुवंश प्रसाद से भी जोड़ दिया है और कहा कि RJD ने उनका अपमान किया और इसी वजह से समय से पहले उनकी मृत्यु हो गई। तो तेजस्वी के बयान पर JDU का पलटवार।
सर, सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगी कि आखिर इसमें गलत क्या, अगर वो बोल रहे हैं कि हम जातीय समानता चाहते हैं ताकि जो पिछड़े हैं, दलित हैं, वो सीना तान करके चल सकें जैसे पहले चलते थे, तो इसमें गलत क्या है?
देखिए, दरअसल इस बयान के जरिए सवर्णों के खिलाफ जातीय विद्वेष भड़काने की एक सुनियोजित कोशिश उन्होंने की है। और Bihar के पंद्रह वर्षों का उनके माता पिता का जो कार्यकाल है, उस दौरान उनके पिता लालू प्रसाद जी ने भूरा बाल साफ करो की बात कही थी। आज बाबू साहब शब्द के जरिए Bihar में ठाकुरों को लेकर के उन्होंने ये बयान दिया है और ठाकुरों को लेकर के उनकी जो नाराजगी है वो पहले से जगजाहिर है। इसलिए कि जिस तरह से रघुवंश साहू को जीवन के आखिरी क्षण तक यंत्रणा और अपमान के जरिए उन्हें असमय मौत की गोद में सोने के लिए विवश किया गया, उनके मरने के बाद भी उनके खिलाफ अनेक बातें उनकी पार्टी के नेताओं ने कहे। एक बार फिर उन्होंने उस चीज को दोहरा दिया है। दूसरी तरफ जो दलितों और अति पिछड़ी जातियों से फासला उनका बढ़ा है, क्योंकि उन्हें बराबर लगता था कि रिजर्वेशन का लाभ अति पिछड़ी जातियों और महादलितों तक कभी पहुँचने का मौका न लालू प्रसाद जी ने दिया, न राबड़ी जी के कार्यकाल में मिला। और इसके बाद का जो इनका 18 महीने का कार्यकाल है, उस कार्यकाल में भी इन वर्गों के लिए इनके कोटे के मंत्रियों ने या इन्होंने स्वयं कोई काम नहीं किया। तो।